हेलो एवरीवन, आज का क्वेश्चन है Franklin Delano Roosevelt Ki videsh niti का मूल्यांकन करें। रूजवेल्ट का अंतर्राष्ट्रीय मामलों में हस्तक्षेप न करने का प्रमुख कारण उसकी अपनी घरेलू समस्याओं में उलझा रहना था। फिर भी उसने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कुछ करतब दिखाए जिन्हें निम्न रूप में प्रस्तुत किया जा सकते हैं। लंदन सम्मेलन। जून 1900 में लंदन में अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सम्मेलन हुआ। रूजवेल्ट की सरकार ने इसमें भाग लिया। डॉलर अवमूल्यन की आशंका से रूजवेल्ट सम्मेलन में मुद्रा स्थिरीकरण के मामले पर सहमत नहीं हुआ। सोवियत रूस की मान्यता। अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अपनी सक्रियता बनाए रखने हेतु रूजवेल्ट ने 1933 में सोवियत रूस को मान्यता दे दी। रूस से मैत्रीपूर्ण व्यवहार अपनाने का एक कारण यह भी था कि रूस की सरकार पूर्णतः स्थापित थी तथा जापान के बढ़े हुए प्रभाव को रोकने में असमर्थ थी। दरों में कमी। रूजवेल्ट ने 1934 में एक कानून पारित करके टैरिफ दरों में 50% तक कमी कर दी थी। ऐसा रूजवेल्ट ने इसलिए किया था क्योंकि मंदी के कारण वह किसी बाहरी बात पर ध्यान नहीं दे सकते थे। व्यापार करार। रूजवेल्ट अंतर्राष्ट्रीयवाद की दिशा में पारस्परिकता के आधार पर व्यापार करार करने के लिए अपने सचिव दल की योजना का अनुमोदन किया। अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट ने इस नीति को निम्न कारणों के आधारों पर अपनाया था। आर्थिक मंदी से उत्पन्न संकट इतना निकट था कि किसी अन्य तरफ ध्यान दिया नहीं जा सकता था। राष्ट्रपति अमेरिका को ऐसी किसी बातों में हस्तक्षेप नहीं करने देना चाहता था जिससे बाद में नुकसान हो। अमेरिका वासियों की अब तक यही धारणा थी कि दुनिया के देशों ने प्रथम विश्व युद्ध में अमेरिका को अनुचित तरीके से घसीट लिया था। अच्छे पड़ोसी की नीति। राष्ट्रपति रूजवेल्ट ने अपने पड़ोसी देशों के साथ शांति एवं मैत्रीपूर्ण नीति का पालन किया ताकि संयुक्त राज्य अमेरिका और लैटिन अमेरिका के मध्य मैत्री संबंध और मधुर बन सके। यद्यपि ह्यूजेस एवं हूवर ने भी इसी प्रकार के संबंध स्थापित किए, परंतु उन्होंने कैरेबियन गणराज्यों के मामलों में हस्तक्षेप के अपने अधिकार को कभी नहीं छोड़ा था। वह इसी कारण संयुक्त राज्य अमेरिका के संबंधों पर विश्वास नहीं करते थे। सर्व अमेरिकी सम्मेलन। सर्व अमेरिकी सम्मेलन में अमेरिका ने पश्चिमी गोलार्ध के देशों में सहयोग बढ़ाने वाले अनेक प्रस्ताव को पारित किया तथा अन्य देशों ने यह माना कि किसी भी राज्य को किसी भी अन्य राज्य के आंतरिक और विदेशी मामलों में हस्तक्षेप का कोई अधिकार प्राप्त नहीं है। ब्यूनस आयर्स सम्मेलन। ब्यूनस आयर्स सम्मेलन में सन 1936 ईस्वी में सदस्य देशों के मध्य यह तय हुआ था कि इस क्षेत्र के सभी राज्यों में उसी प्रकार की एक विशिष्ट अमेरिकी प्रणाली है जैसे यूरोप में है, इसको किसी प्रकार रखना चाहिए।
लीमा सम्मेलन। पश्चिमी गोलार्ध के विभिन्न राज्यों के मध्य सहयोग बढ़ाने के लिए सन उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में लीमा सम्मेलन का आयोजन किया गया था। अमेरिका ने लैटिन अमेरिकी राज्यों के प्रति अच्छे पड़ोसी की भावना का प्रमाण भी प्रस्तुत किया था। इसकी प्रमुख घटनाओं का वर्णन इस प्रकार है। क्यूबा की उन्नीस सौ तैंतीस की क्रांति में अमेरिका ने हस्तक्षेप की नीति अपनाई थी। अमेरिका ने उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में क्यूबा के साथ नई संधि की। इसके अनुसार फ्लेट संशोधन समाप्त कर दिया था। अमेरिका ने पनामा, हैटी एवं डोमिनिकन गणराज्य में से अपना हस्तक्षेप वापस लिया था। कैरेबियन इलाके पूरी तरह स्वतंत्र हो गए। अमेरिका ने अपने हितों की रक्षा सहयोग और आर्थिक प्रभाव के आधार पर की थी। मेक्सिको की सरकार ने अमेरिका के नागरिकों को पर्याप्त क्षतिपूर्ति दिए बिना ही उनके फार्मों और तेल कंपनियों को अपने हाथों में ले लिया था। फिर भी अमेरिका ने अच्छे पड़ोसी की नीति को नहीं छोड़ा। शायद इसी कारण अमेरिकी सरकार को द्वितीय विश्व युद्ध के अंतर्गत मेक्सिको को समर्थन प्राप्त हुआ। यूरोपीय नीति। रूजवेल्ट की यूरोपीय नीति तटस्थता की नीति थी, क्योंकि ऐसा करना परंपरागत नीति का अनुसरण करना था तथा यूरोप में तानाशाही के विकास और दूसरे युद्ध की संभावना को देखकर अमेरिका के लिए अनिवार्य था कि वह अपनी तटस्थता को बनाए रखे। किंतु शीघ्र ही निम्न परिवर्तित स्थितियां सामने आने लगी। यूरोप की समस्त तानाशाही सरकारें युद्ध की तैयारी में थी। वाशिंगटन एवं लंदन संधि में पृथक होकर जापान अपने समुद्री बेड़ों को समृद्ध बनाने लगा था। इटली ने इथोपिया पर आक्रमण कर दिया और अपने राज्य में मिला लिया। जर्मनी ने वारसा संधि की शर्तों पर उल्लंघन करके विशाल सेना, समुद्री बेड़ा और वायु सेना तैयार करना प्रारंभ कर दिया था। सुदूर पूर्वी नीति। जब अमेरिका ने जापान को आक्रमण नीति का विरोध नहीं किया तब तक उसने चीन के बड़े भाग पर आधिपत्य जमाने की नीति का सख्ती से पालन करना प्रारंभ कर दिया। जापान उन्नीस सौ बाईस से उन्नीस सौ तीस तक के समय में की गई उन संधियों को जो जापान के समुद्री बेड़े के युद्धपोतों की अधिकतम संख्या के संबंध में थी, जिसे अस्वीकार कर दिया गया था। अब दोनों के मध्य समुद्री बेड़े और उससे संबंधित अस्त्र शस्त्र की वृद्धि के लिए प्रतिस्पर्धा शुरू हो गई। जापान ने अब चीन में सभी देशों के लिए खुला नीति का उल्लंघन कर चीन की एक नदी में अमेरिकी गनबोट पेन पर बम वर्षा की। तब तो अमेरिका और जापान का विवाद अपनी चरम सीमा पर पहुंच गया, परंतु फिर भी इस मामले को लेकर अमेरिका युद्ध प्रारंभ नहीं करना चाहता था। अमेरिका ने चीन की सहायतार्थ बड़े पैमाने पर ऋण की व्यवस्था की। उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में अमेरिकी कांग्रेस ने एक बिल में कहा कि फिलीपींस द्वीप को दस साल के समय में राजनीतिक एवं आर्थिक परिवर्तन के पश्चात समूह स्वतंत्र कर दिया जाएगा। अमेरिका को यद्यपि अपने सैनिक प्रतिष्ठान हटाने थे, परंतु कुछ अवधि के लिए उससे समुद्री अड्डे रखने की अनुमति दे दी गई। पुनः इसे बातचीत के बहाने टाल दिया गया। तटस्थता कानून। प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात अमेरिका ने दूसरे किसी विश्व युद्ध में शामिल न होने का निर्णय लिया था, क्योंकि इस समय अमेरिका ने जिन देशों को ऋण दिए थे उसमें से अरबों डॉलर के ऋण वापस मिलने को कोई आशा नहीं थी। सीनेट की एक कमेटी की रिपोर्ट में सन उन्नीस सौ चौंतीस से पैंतीस में यह स्पष्ट कहा गया था कि अमेरिका के युद्ध सामग्री बनाने वालों और बैंकरों ने व्यक्तिगत लाभ के लिए अमेरिका को युद्ध में उतार दिया था। इस कारण उसने कई तटस्थता अधिनियम पारित किए। इनमें निम्न व्यवस्था की गई थी। युद्ध में शामिल देशों को सामान बेचने या भेजे जाने पर रोक लगाई जाएगी। युद्धरत देशों को युद्ध सामग्री नकद भुगतान पर ही दी जाएगी। युद्धरत देशों को अमेरिकी नागरिक ऋण नहीं देंगे। अमेरिकी नागरिक किसी युद्ध में शामिल देशों के जहाज़ों पर यात्रा न करें, ऐसी हिदायत भी उन्हें दी गई थी। इन तटस्थता कानूनों का इटली एबिसिनिया के युद्ध तथा स्पेन के गृह युद्ध में पूरी तरह पालन किया गया था। दूसरे शब्दों में अमेरिका अपने हितों की रक्षा करने के लिए अपनी सीमा के बाहर होने वाली किसी भी बात से कोई संबंध नहीं रखता था। स्थिति में परिवर्तन। सन 1935 में कुछ ऐसे विवाद भी उत्पन्न होने लगे थे जो अमेरिका को ही नहीं वरन संपूर्ण विश्व को नई युद्ध के संकट में डालने लगे थे। ऐसी स्थिति में यह सोचना गलत था कि अमेरिका स्वयं को इस युद्ध से अलग रख पाएगा। अंत में कहा जा सकता है कि अमेरिका की नीति रूजवेल्ट के काल में पृथकत्व की नीति थी। इस नीति के कारण कुछ सीमा तक तो अमेरिकी परंपरा थी और दूसरे उसकी अपनी आवश्यकताएं। लेकिन शीघ्र ही स्थिति में ऐसा परिवर्तन आया कि अमेरिका को पृथकत्व की नीति छोड़कर हस्तक्षेप की नीति अपनानी पड़ी। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।